Hello students, welcome to our YouTube channel static GK 98, जिसमें हम लोग जीके के सारे स्टैटिक्स को अच्छे से स्टडी करते हैं। चलिए हम लोग स्टूडेंट्स जीके के स्टैटिक्स की सीरीज को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जीआई टैग से, ग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग से। ठीक है, हाल ही में 2019 या 20 में जितने भी इम्पोर्टेंट जीआई टैग्स दिए गए हैं, चाहे वो जो भी हों, ठीक है, उनको हम लोग अच्छे से चलिए स्टडी करते हैं लाइन बाय लाइन। ठीक है, और हमेशा की तरह लास्ट में कुछ क्वेश्चन आंसर की सीरीज है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको भी सॉल्व करते हैं। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए हमेशा की तरह चैप्टर स्टार्टिंग करने से पहले हमारा एक मोटिवेशन आप लोगों के लिए, the best views comes after the hardest climb. बहुत अच्छा लाइन लिखा है इस छोटे से वाक्य में। क्या लिखा है कि आप जितना ऊपर चढ़ेंगे आपकी देखने की क्षमता या आपका व्यूज बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, यानी कि आप जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे आपका रिजल्ट उतना ही ज़्यादा बढ़िया होगा। तो आप मेहनत करते रहिए, आपका रिजल्ट बढ़िया होगा ही। और इसी मोटिवेशन और इम्पोर्टेंट कोट्स के साथ हम लोग आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोगों का पहला जो है जीआई टैग होता क्या है। जीआई टैग स्टूडेंट्स उन चीज़ों को दिया जाता है जो किसी भी एरिया में, किसी पार्टिकुलर एरिया में के लिए, वहाँ के लिए क्या होता है, बहुत ज़्यादा फेमस होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है वहाँ के लिए, है ना। और उनको बचा के रखने के लिए क्या किया जाता है कि ये क्या हो जाए, धीरे धीरे विलुप्त ना हो जाए। कैसे बहुत सारी चीज़ें होती है ना, धीरे धीरे विलुप्त हो जाती हैं, धीरे धीरे खत्म हो जाती हैं उन चीज़ों का आविष्कार या उन चीज़ों का बनना धीरे धीरे क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। उन चीज़ों को ऐसा करने से बचाने के लिए क्या किया जाता है, उन लोगों को जीआई टैग दिया जाता है, उन चीज़ों को जीआई टैग दिया जाता है, जिससे वो चीज़ें क्या हो, अच्छे से आपका चलती रहे ऐसी, है ना। तो चलिए हम लोग आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। पहला कहाँ है, दार्जिलिंग। सबसे पहला यही पूछा जाएगा कि सबसे पहला जीआई टैग किसको दिया गया था, तो ये दार्जिलिंग की टी को दिया गया था, सबसे पहले दिया गया था। कब दिया गया था कमेंट में बताइएगा। नेक्स्ट है हम लोगों का ताला है। ताला कौन सा है, डिंडीगुल है। कहाँ पे, तमिलनाडु में। यहाँ के ताला को, डिंडीगुल ताला को तमिलनाडु में दिया गया। तमिलनाडु में और कौन सी चीज़ों को मिला है, तो कटांगी साड़ी को मिला है, ये भी तमिलनाडु में ही है। इरोड हल्दी, ये भी वहीं का है, इरोड हल्दी तमिलनाडु का ही है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पलानी पंचामृत, पलानी पंचामृत ये भी वहीं का है, मुरुगन मंदिर में दिया जाता है।
तो ये भी क्या होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है वहाँ का, और इसी को बचाने के लिए ही, ताकि ये इन फ्यूचर कभी बंद ना हो जाए, ये बनना बंद ना हो जाए, ठीक है। इसीलिए पलानी पंचामृत क्या किया जाता है, उसको जीआई टैग दिया गया है, तमिलनाडु में है ये। मुरुगन मंदिर में, ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मुरुगन मंदिर कहाँ है, तो ये भी तमिलनाडु में है। कमेंट में आप बताइए कि पलानी मंदिर कहाँ है, ठीक है। नेक्स्ट है कोविल पट्टी कदलाई मिठाई, ये भी कहाँ पे है, तमिलनाडु में ही दिया गया है इसको भी। और एक श्री विल्लीपुत्तुर पालको मिठाई, ये भी कहाँ पे मिला है, ये भी तमिलनाडु में ही मिला है। नेक्स्ट थंजावर निटी एंड अमर बावर वुड कार्विंग, ये भी कहाँ पे, तमिलनाडु में ही इसको मिला है, ठीक है। वुड कार्विंग है ये, तो इसको भी कहाँ पे, तमिलनाडु में ही मिला है जीआई टैग। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं सिरसी सुपारी। सिरसी सुपारी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिरसी सुपारी कहाँ का है, तो ये कर्नाटक का है, इसको भी जीआई टैग मिला है। याद कर लीजिए बहुत ईजी ट्रिक से कि सर से सुपारी फोड़ते हो, क्या आप कोई नाटक में काम करते हो या आप कोई स्टंट वगैरह दिखाते हो, है ना, या क्या नाटक कर रहे हो आप, सिर से सुपारी फोड़ ले रहे हो, बस ऐसे करके याद कर लीजिए। कर्नाटक हो जाएगा, सिरसी सुपारी हो जाएगा। कोल्हापुरी चप्पल हो जाएगा, महाराष्ट्र का है, सबको जानता है कोल्हापुर, ठीक है। मूवी में डायलॉग भी बोलता है कि कोल्हापुर में है ना, वो बाबू राव बोलता है, बाबू राव है ना, तो बाबू राव बोलता है, हाँ शायद से फिर हेरा फेरी में बोलता है, फिर हेरा फेरी में बोलता है। तो कोल्हापुरी ऐसे याद कर लीजिए कि वो सब वही मुंबई महाराष्ट्र में ही रहते हैं, और क्या कोल्हापुरी करके बोलता है वो भी कुछ, है ना। और सांगली हल्दी ये भी कहाँ पे है, महाराष्ट्र में ही है। सांगली एक वर्ड होता है महाराष्ट्र में, आप लोग बताइए कि सांगली किसे कहा जाता है महाराष्ट्र में, ठीक है। मुझे इतना नहीं पता है, बस आप लोग बताइए कि सांगली किसे बोला जाता है, क्या चीज़ बोला जाता है सांगली, है ना। ये भी महाराष्ट्र में ही है सांगली हल्दी। सांगली हल्दी महाराष्ट्र का ही है। अल्फांसो आम भी कहाँ का है, महाराष्ट्र का ही है, ठीक है। तो महाराष्ट्र की तीन है, कोल्हापुरी चप्पल, सांगली हल्दी और अल्फांसो आम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कंदाल हल्दी, ये कहाँ पे है, तो ये उड़ीसा का है। और रसगुल्ला, रसगुल्ला कहाँ का है, तो ये भी उड़ीसा का है, ठीक है। रसगुल्ला अगर पूछा जा रहा है तो ये उड़ीसा का है, और रसगुल्ला अगर पूछा जा रहा है तो वो पश्चिम बंगाल का है, ठीक है। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन वाला भी दे सकते हैं कि रसगुल्ला कहाँ का है या रसगुल्ला कहाँ का है, ठीक है, या रसगुल्ला कहाँ का है, ये ऐसे पूछ लिया जाएगा तो बता देना, कंफ्यूज मत होना। रसगुल्ला उड़ीसा और रसगुल्ला पश्चिम बंगाल, ठीक है। कॉफ़ी का देख लीजिए, कॉफ़ी कहाँ का है, केरल का है। और तिरूर सुपारी भी कहाँ की है, केरल की ही है, ठीक है। और ये मयूर गुड़, ये भी कहाँ का है, ये भी केरल का ही है, और इसको भी क्या जीआई टैग मिला है। तो केरल से तीन चीज़ है, कॉफ़ी है, और तिरूर सुपारी है और मरियूर गुड़ है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अरकू कॉफ़ी। ये अरकू कॉफ़ी कहाँ का है? तो ये आंध्र प्रदेश का है। ठीक है, अरकू को निकाल दीजिए हरखू से। हरखू क्या करता था? रात भर पहरा देता था, लेकिन फिर भी वो अंधा था। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा अरकू कॉफ़ी, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, ये रसगुल्ला मैंने बता ही दिया, पश्चिम बंगाल का हो जाएगा और रसगुल्ला कहाँ का हो जाएगा? उड़ीसा का हो जाएगा। कड़कनाथ मुर्गा कहाँ का है? तो ये मध्य प्रदेश का है। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है कड़कनाथ, काला कलर का होता है ना कड़कनाथ। जो कड़कनाथ होते हैं, कड़क लोग, टाइट लोग होते हैं ना, वो क्या होते हैं? शासन करते हैं, और शासन करने वाले ही क्या होते हैं? बीच में बैठते हैं। ठीक है, अगर बीच में बैठ रहे हैं तो मध्य प्रदेश, मध्य में बैठते हैं ना, मध्य बीच, तो मध्य से निकाल लीजिए, मध्य प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट शाही लीची कहाँ का है? बिहार का है, बिहार शाही लीची हो जाएगा। कटारनी चावल भी वहीं का हो जाएगा और मगही पान भी वहीं का हो जाएगा, बिहार का। और एक और है भागलपुर जरदारी आम, ये भी कहाँ का हो जाएगा? बिहार का हो जाएगा। ठीक है, तो ये चारों के चारों क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शाही लीची, कटारनी चावल, मगही पान और भागलपुर जरदारी आम, चारों के चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आम में एक ये भागलपुर जरदारी आम वाला बिहार में है और एक अल्फांसो आम वाला महाराष्ट्र में है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनको बस एक बार देखिए और क्या करिए, रिवाइज करिए, रिकॉल करिए, रिकॉल करिए कि कौन सा चीज़ को कहाँ पर जीआई टैग मिला है, अपने आप याद हो जाएगा, किसी ट्रिक की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट हम लोगों का कौन सा है, कुल्लू साल। कुल्लू साल कहाँ पे मिला है? हिमाचल प्रदेश का है। काला जीरा वहीं का है, हिमाचल प्रदेश का ही। और ये चुल्ली तेल, चुल्ली तेल भी कहाँ का है? तो ये भी हिमाचल प्रदेश का है। याद कर लीजिए कि कुल्लू मनाली जानते हैं कहाँ पर पड़ता है? जम्मू कश्मीर, और ये हिमाचल प्रदेश में साइड में ही पड़ता है ना कुल्लू मनाली। तो ये आपका नॉर्मली हो जाएगा, कुल्लू साल है तो कुल्लू मनाली से याद कर लीजिए, हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा। काला जीरा है, जीरा जो होता है, देखिए जब जीरा को आप जमा दीजिए, अच्छे से जमा दीजिए, उसका यूज़ ना कीजिए तो वो क्या हो जाता है आपका, हरे से क्या बन जाता है, हरा से वो काला हो जाता है, रखे रखे काला हो जाता है ना। तो वो काला जीरा कहाँ का हो जाएगा? जमने की वजह से हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा। और चुल्ली तेल ये भी हिमाचल प्रदेश में ही हो जाएगा। ऐसे याद कर लीजिए चुल्ली तेल का कि हम लोग चुल्लू भर क्या करते हैं, पहाड़ों पर तेल गिराते हैं शनिदेव महाराज के नाम पर, है ना। शनिदेव महाराज को लोग क्या करते हैं, शनिदेव भगवान को तेल चढ़ाते हैं ना। तो तेल चढ़ाते हैं तो किसी ऊंचे प्लेस पे ही चढ़ाते हैं या फिर किसी कहाँ पर चढ़ाते हैं, आ, किसी पेड़ वेड़ पर चढ़ाते हैं ना, पीपल के पेड़ पर, तो आप बस ऐसे याद कर लीजिए कि कोई भी ऊंचा प्लेस है जो क्या है, हिम, हिम जैसा, हिमालय जैसा है, ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। वैसे पहाड़ बढ़िया बन गया है, देख लीजिए, है ना। चुल्ली तेल कहाँ का हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश का हो जाएगा। नेक्स्ट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जीरा फूल चावल कहाँ का है? छत्तीसगढ़ का है। आगे हम लोग देखते हैं, यह बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर कहाँ का है? सारनाथ उत्तर प्रदेश का है, ठीक है, बलुआ पत्थर उत्तर प्रदेश से सारनाथ बलुआ पत्थर। एक और है गोरखपुर में, गोरखपुर में भी अभी मिला है जीआई टैग, तो आप कमेंट करके बताइए किस चीज़ को मिला जीआई टैग गोरखपुर से, ठीक है। नेक्स्ट है सैफरॉन, सैफरॉन में क्या हो जाएगा? कहाँ का है सैफरॉन? जम्मू कश्मीर का है सैफरॉन, केसर, ठीक है, केसर स्टार्टिंग में मैंने वो लगाया था ना, ठीक है, तो ये सैफरॉन कहाँ का हो जाएगा? केसर जम्मू कश्मीर का हो जाएगा। आप कमेंट करके बताइए कि सैफरॉन कौन सी मिट्टी में होता है, और ये भी कमेंट करके बताइए कि सैफरॉन दुनिया में भारत का कितने नंबर पे आता है, है ना, सबसे ज़्यादा कहाँ पर ग्रो होता है ये बताइए, और भारत में कौन से नंबर पे आता है उसके उत्पादन में ये भी बताइए, भारत का कौन सा नंबर आता है, है ना, उसके उत्पादन में। चलिए देखते हैं आगे। ये सोहराई खोवार, सोहराई खोवार पेंटिंग और सोहराई एंड कोहबर आर्ट, ये कहाँ का है? झारखंड का है, ठीक है। ये कोहबर वाला तो मैंने बताया था ना, आर्ट है और ये पेंटिंग है। क्या कर दीजिए, कोहबर है ना, कोहबर पेंटिंग है, तो कि कोहबर पेंटिंग क्या होती है, एक बड़े से चादर पे बनाई जाती है और इसको क्या कर दीजिए, झाड़ दीजिए बस, ताकि इसके चारों तरफ की जो भी एक्स्ट्रा कलर्स हैं वो क्या हो जाए, निकल जाएं, और सिर्फ अच्छा से बीच बीच का ही पेंटिंग आपका कलर बचे। तो ऐसे याद कर लीजिए कि सोहराई या कोहबर पेंटिंग, जो भी कोहबर आर्ट है वो कहाँ का है, झारखंड का है, क्योंकि झारखंड से एक्स्ट्रा कलर सारे क्या हो जाते हैं, निकल जाते हैं। नेक्स्ट है तेलिया रुमाल, बहुत ईजी है। तेलिया रुमाल कहाँ का है? तेलंगाना का है। तेलिया तेलंगाना बहुत ईजी याद हो जाएगा, तेल और तेल यहाँ भी हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, गोवा का क्या है, तो ये खोला चिली हो जाएगा। खोला चिली कहाँ का है? गोवा का है, खोला चिली, है ना। खोला चिली कहाँ का है? ये गोवा का है। नेक्स्ट है मिर्ची है, चिली है। चौक हाव, ये क्या चीज़ है? चाक हाव, तो चौक हाव क्या चीज़ है? काला चावल है। कहाँ पे जीआई टैग का है? तो ये मणिपुर में जीआई टैग इसको दिया गया है, ठीक है, मणिपुर का है ये, याद कर लीजिए। चौक हाव मणिपुर साइड वहीं पे दिखाया जाता है ना, मणिपुर, मिजोरम, असम, अरुणाचल प्रदेश, ये सब कहाँ आपका ईस्ट में पड़ता है, है ना। तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि काला मणि निकाला गया, ठीक है। और मणि जब देखेंगे आप, किसी किसी में दिखाते हैं, जो यूट्यूब पे देखा मैंने कि जो मणि दिखाते हैं वो चावल के आकार का दिखाते हैं, ब्लैक कलर का, है ना? तो ऐसा रियल मणि वो लोग बताते हैं, लेकिन हालाँकि किसी भी स्नैक में क्या मणि जैसा कुछ होता नहीं है, है ना? तो आप चाहे तो यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए। चलिए देखते हैं हम आगे। गोरखपुर में देखिए मैंने पूछा था, चलिए बता दीजिए, ये तेरा कोट्टा हो जाएगा। गोरखपुर कहाँ पे है? यूपी में है, तो तेरा कोट्टा को भी इसमें जीआई टैग मिला है, गोरखपुर का है। दार्जिलिंग ग्रीन टी और वाइट टी को भी मिला है, ये कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है। पश्चिम बंगाल में जीआई टैग इसको दिया गया है। चलिए देखिए, बस जीआई टैग के लिए ये सारे के सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस हैं। इनको इनको ही सिर्फ बस पढ़ लीजिए, बस इनको ही पढ़ लीजिए, आपका सारा का सारा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा हम लोग हमेशा की तरह कुछ क्वेश्चन आंसर की सीरीज रखते हैं, उनको भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। चलिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। पहला हम लोगों का, पहला अंतर्ग्राहिक अभियान कौन सा था? तो ये मंगलयान मिशन था, पहला अंतर्ग्राहिक अभियान था। पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? क्योंकि यहाँ पर क्या है, गुरुत्वाकर्षण शक्ति है, इसकी वजह से पृथ्वी का अपना वायुमंडल है। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, ये प्रोटोजोआ के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद है? तो कौन सा है? एमिलेज जो है, ठीक है, ये क्या है? एंजाइम है। ये प्रोटोजोआ और एमिलेज ये दोनों क्या है? प्राणी जगत के सभी सदस्यों में लगभग मौजूद होता है। तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या होता है? तरल पदार्थ के क्वथनांक पर तापमान नियत रहता है। ठीक है, अगर आप तरल पदार्थ का क्वथनांक चेक करें तो आपका तापमान नियत रहना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनात्मक आयन के कुछ अंशों के मिश्रण से बना होता है, ये क्या कहलाता है? तो ये आयनोस्फीयर्स कहलाता है। देखिए जितने भी लेयर्स हैं, ठीक है, एटमॉस्फेयर के जितने भी लेयर्स हैं सारे के सारे हम लोग डिस्कस कर लेंगे। कमेंट में बताइए, बस पहले कमेंट में ही बता दीजिए कि कितने लेयर हैं, ठीक है, नंबर ऑफ लेयर बता दीजिए और उनको लर्न करने की सीरीज आप कैसे उनको लर्न कर सकते हैं, ये चीज़ मैं बता दूंगा बहुत ईजी ट्रिक से, है ना, बहुत ईजिली लर्न हो जाएगा आपको सारे के सारे स्पेस, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर सब कुछ याद हो जाएगा बहुत आसानी से। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, मौद्रिक मौद्रिक नीति का उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य क्या होता है? मूल स्थिरता के साथ आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना, यही क्या होता है, मौद्रिक नीति का उद्देश्य होता है। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, वह एकमात्र वायसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन, क्योंकि एक ही वायसराय था, इंपॉर्टेंट था, जिनकी भारत में क्या हो गई थी, हत्या हो गई थी, तो कौन था? लॉर्ड मेयो था, है ना। ऐसे ही मेयर से याद कर लीजिए कि मेयर को क्या करते हैं लोग, मेयर को लोगों ने मिलकर मार दिया, है ना, किसी भी मेयर को लोगों ने मिलकर मार दिया, बस ऐसे याद हो जाएगा, मेयो मेयर, है ना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो कौन थे? मैडम ब्लावत्स्की थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैडम ब्लावत्स्की थी। भारत का प्रथम फील्ड मार्शल कौन था? तो S H F J Manekshaw थे, ठीक है, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है लेकिन है। रियो ओलंपिक में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता था? तो साक्षी मलिक ने जीता था। कमेंट करके बताइए कि साक्षी मलिक कौन से गेम से रिलेटेड है, ठीक है। रियो ओलंपिक ये भी बता दीजिए कि कब हुआ था रियो ओलंपिक। और इस बार का जो ओलंपिक होना था 2020 में, ये टोक्यो जापान में होना था, ठीक है। और जापान में कोरोना वायरस की वजह से ये क्या हो गया है, टल गया एक साल, और अब कब होगा? 2021 में होगा, ठीक है। और ये समर ओलंपिक है, विंटर ओलंपिक का बताइए 2022 वाला कहाँ पे होगा, कमेंट करके चलिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं। स्वास्थ्य को संकट में डालने वाला सबसे गंभीर वायु प्रदूषक कौन सा है? तो ये कौन सा है? सल्फर डाइऑक्साइड है। कमेंट करके आप ये भी बताइए कि कौन सा ऐसा गैस है जिसकी वजह से ताजमहल का जो रंग है वो वाइट से पीला हो रहा है, येलो हो रहा है, ठीक है, कमेंट कीजिए। गहरे समुद्र के गोताखोरों की ऑक्सीजन आपूर्ति में कौन सी गैस मिलाई जाती है? तो ये हीलियम गैस मिलाई जाती है। क्यों मिलाई जाती है? क्योंकि ये क्या होता है, यह उच्च दाब पर नाइट्रोजन की अपेक्षा खून में कम घुलनशील होती है, ठीक है, इसकी वजह से मिलाई जाती है। नेक्स्ट, टेरिलीन, एथिलीन, ग्लैक्सो और किस अम्ल का संघनन बहुलक है? तो कौन सा है? टेरेथैलिक अम्ल, टेरेफ्थैलिक अम्ल का है, ठीक है। भारतीय महासागर में सबसे छोटा द्वीप देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, मालदीव है, ठीक है। भारतीय महासागर में, इंडियन ओशियन में सबसे छोटा द्वीप देश कौन सा है? ठीक है, सबसे छोटा तो ये कौन सा है? मालदीव है। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं। संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो ये भारत का राष्ट्रपति करता है। आप हमको कमेंट करिए कि संविधान के कौन से अनुच्छेद में लोक लेखा समिति का गठन है, ठीक है, लोक लेखा समिति का गठन है, तो आप कमेंट करके बताएंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालिक कारण क्या था? क्या था? बहुत इजी है और इम्पोर्टेंट है। नई एनफील्ड राइफल में चर्बी लगाई गोलियों का उपयोग, क्योंकि जो उसमें कारतूस आती थी उसमें क्या होता था, एक उसका जो कैप रहता था वो कैसा रहता था, चर्बी वाला रहता था, है ना। कहा जाता है गाय और सुअर की चर्बी से बनता था। उसको क्या करते थे, फाड़ना पड़ता था मुंह से, और फिर उसमें बारूद उसमें क्या करना पड़ता था, गन में डालनी पड़ती थी, है ना। तो उसी की वजह से जितने भी ब्राह्मण थे सबने उसका विरोध किया था। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को फैलाने के उद्देश्य से किसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स सिद्धांत लागू किया था? किसने लागू किया था? लॉर्ड डलहौजी ने लागू किया था, ठीक है।
नेक्स्ट कुछ करंट से हम लोग ले ले रहे हैं। होप पोर्टल कहाँ पे स्टार्ट किया गया? तो उत्तराखंड में स्टार्ट किया गया, हेल्पिंग आउट पीपल एवरीवेयर, ठीक है। होप का ये फुल फॉर्म है, होप आउट पीपल एवरीवेयर, ठीक है। होप पोर्टल कहाँ पे स्टार्ट किया गया? उत्तराखंड में स्टार्ट किया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, त्रिवेंद्र रावत वहाँ के सीएम हो जाएंगे, बेबी रानी मौर्य कौन हो जाएंगी? गवर्नर हो जाएंगी, ठीक है, उत्तराखंड की हो जाएंगी। नेक्स्ट देहरादून और गैरसैंण वहाँ की क्या हो जाएगी? कैपिटल हो जाएगी, ये विंटर और ये समर, ठीक है। नेक्स्ट स्पाइरुलिना ग्राउंड नट चिक्की किसने बनाया है? क्या होता है स्पिरुलिना ग्राउंड नट चिक्की? ये बहुत ज़्यादा क्या करता है, जो भी आपके इम्यून होते हैं, इम्यून उनको क्या करता है, इम्यून को बूस्ट करता है, बूस्टअप का काम करता है इम्यून को। तो किसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है? याद कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में बनाया गया है। तो C F T R I कहाँ पे? मसूर में। किस लिए होता है? विटामिन ए, बीटा कैरोटीन और कोलिन को ये ज़्यादा डेवलप करता है। फुल फॉर्म क्या होता है C F T R I का? Central food technological research institute, ठीक है। तो इन्होंने इसको डेवलप किया है, इस, इसको बनाया गया है, चिक्की है, जो क्या काम करता है, आपकी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, बूस्टअप करता है उसको, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्पिरुलिना ग्राउंडनट चिक्की, याद कर लीजिए, C F T R I के द्वारा बनाया गया है, जो क्या करेगा, कोरोना संक्रमण से लड़ने में हमारी मदद करेगा। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, बेटी राइट अभी हाल ही में चर्चा में थी, उनका डेथ हो गया। ये कौन से क्या थी, ठीक है, तो ये कौन थी, सोल सिंगर थी, और इनको ग्रैमी अवार्ड भी मिल चुका है। और इनके सॉन्ग का क्या नाम है, where is the love, where is the love song इनका गाने का नाम है। जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन, नेक्स्ट है जल जीवन मिशन कौन से उसका है, तो कौन से स्टेट का है, तो ये जम्मू कश्मीर और हरियाणा राज्य का है। टारगेट क्या रखा गया है, 2022 तक ये टारगेट रखा गया है कि जम्मू कश्मीर और हरियाणा में सभी जगहों पर पानी की सारी पूर्ति कर दी जाएगी, जितनी भी आपूर्ति है सब कुछ सही कर दी जाएगी, है ना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Sundaram Ventago automated respiratory device, ये बहुत अच्छा चीज़ है। तो ये किसको डेवलप किया है, डेवलप बाई किसने डेवलप किया है, तो टीवीएस ग्रुप, आईआईटी मद्रास और सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन ने इसको डेवलप किया है, ठीक है। आप कमेंट करके बताएंगे कि सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन के चेयरमैन या सीईओ कौन है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विलुप्त होने की कगार पर जो भी जानवर आते हैं या तो कौन कौन से जानवर आते हैं? देखिए, पहला तो ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो पंद्रह मई को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम आप लोग हमको कमेंट करके बताएँगे कि इस बार की थीम क्या रही थी, ठीक है? चलिए हम लोग आगे देखते हैं। तो कौन कौन से जानवर है जो कि विलुप्त होने की कगार पर हैं अभी? तो इंडियन टाइगर हो जाएँगे, इंडियन बस्टर्ड हो जाएँगे, इंडियन राइनोसोरस हो जाएँगे, नीलगिरी ताहर हो जाएँगे। कमेंट करके बताइए कि नीलगिरी ताहर कौन से जंगलों में मिलते हैं। तो संघाई डियर हो जाएँगे और गैंगिस डॉल्फिन हो जाएँगी और ये घड़ियाल हो जाएँगी। एमपी में, एमपी को घड़ियाल स्टेट और टाइगर स्टेट बोला जाता है। कमेंट कीजिए कि एमपी में या पूरे भारत में टाइगर की कुल संख्या कितनी ज़्यादा है, टाइगर की पॉपुलेशन क्या है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही है ना। तो ये याद कर लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Indian tiger, Indian bustard, Indian rhinoceros, Nilgiri tahr, Sanghai deer और गैंगिस डॉल्फिन और घड़ियाल। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching videos. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। देखिए कमेंट तो किया ही करिए, आप लोग कमेंट नहीं करते, बहुत गलत बात है। कमेंट कीजिए जिससे आपका पता तो चले कि क्या चीज़ें आपको आती हैं या क्या चीज़ें नहीं आती हैं। अगर नहीं आती हैं तो आपका उसी समय क्या हो जाएगा, सर्च करेंगे आप तो आपका फटाक से तुरंत रिवीजन हो जाएगा। और जो चीज़ आप सर्च करके याद करते हैं वो आपको जीवन भर याद रहता है। पेपर देकर आते हैं और उसके बाद अगर कंफ्यूजन होता है और अगर आप सर्च कर लेते हैं तो क्या होता है, फिर आपको जीवन भर याद रहता है। अरे यार ये होगा, अगर मैं ये लगा देता तो बढ़िया रहता। चलिए ठीक है, नेक्स्ट टाइम से गलत नहीं होगा। ठीक है, तो आप क्या कीजिए, जो भी क्वेश्चन मैंने पूछा है उसको तो पहले सर्च कीजिए। उसके अलावा अगर आप कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, तो उनको भी बता दिया करिए उससे रिलेटेड, जिससे क्या होगा आपका स्टडी और अच्छा होता जाएगा। ठीक है, तो कमेंट जरूर कीजिए, कमेंट मस्ट इंपॉर्टेंट, कमेंट आपको करना ही करना है। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे नोटिफिकेशन जा सके आप लोगों के पास। चलिए, thank you, thanks for watching.